है गाईज वेलकम बैक टो मैं चैनल वंस अगेन आज हम लोग स्केलेटन पीपल लीफ से क्राफ्ट बनाने जा रहे हैं मतलब वाल हैंगिंग तो उसे बनाने के लिए मैंने स्केलेटन लीफ को पहले ही तैयार करके रखा हुआ है और मैं इसे अब कलर करूंगा फेवरिक कलर औरेंज और रेड़ से और कलरिंग करने के लिए मैं एक फ्लैट ब्रस का यूज किया हूं तो अगर आप लोग इस स्केलेटन लीफ को प्रिपेर करना नहीं जानते हैं तो मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि आप लोग को लीफ ले लेना है और 10-15 तक उसको पानी में रखना है उसके बाल फिर एक ब्रस लेके हलका हलका उसके ग्रीन कलर को हटा देना है तो आप लोगा स्केलेटन लीफ तैयार हो जाएगा कलरिंग करने के लिए मैं रेड और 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 उरेंज का यूज किया हूं जैसे कि आप लोग देख सकते हो और कलरिंग करने के वक्त आप लास्टिक को नीचे कवर कर लें ताकि कलर आप लोग के बेंच पर या फिर कहीं पर ना लगे तो हम लोगा लीफ कलरिंग तैयार हो चुका है अब हम लोग इसका फ्रेम बनाएंगे फ्रेम करने के लिए हम लोग एक निउस पेपर को यूज किया है निउस पेपर को र यहां पर हम लोगा स्टेक बन के तैयार हो चुका है अब हम लोग इसे फेवी कॉल से स्टेक करेंगे डबल डबल ताकि हम लोगा फ्रेम अच्छा दिखे टोटल एट से स्टेक को दो-दो करके हम लोग स्टेक कर लेंगे ताकि हम लोगा फोर स्टेक कर तैयार हो जाएगा स्टिक के लिए और फिर मैं और प्रकर और फिर मैं इसे पेवरिक कलर करूंगा ब्लैक कलर का ता कि हम में लोग का एकड़ा में पैप कया एथ इसा लिया Candice not कर सकते हो तो हम लोग का यहां पर लीफ स्टिक हो गया है आप लोग देख सकते हो गाइस चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आप लोग तक पहुंचता रहे और अगर आप लोग को अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करना तो तो का दो कर दो